दोस्तों, अगर आप dd free dish box की रिपेयरिंग का काम करते हैं तो ये कार्ड और ये Supply आपने अच्छी तरीके से देखकर ही पहचान ली होगी। बट यहाँ पर जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो थोड़ा सा डिफरेंट है। हो सकता है आप लोगों ने ये कभी रिपेयर करी हो या फिर नहीं भी करी हो, और हो सकता है आने वाले इन फ्यूचर में आपको ये रिपेयर करना पड़ सकता है। ये जो बॉक्स है यहाँ पर सबसे पहले इसकी कंपनी में दिखा देता हूँ। कंपनी पता नहीं क्या है, बट यहाँ पर एच आर करके ये लिखा हुआ है और बाकी एच आर ब्रांड ये लिखा हुआ है। ये आप अच्छी तरीके से देख सकते हैं, इसका मॉडल नंबर ये सब पढ़ सकते हैं। इसके अंदर जो Supply और कार्ड यूज होता है वो इस तरीके से दिखता है। ये देखिएगा, आपको अच्छी तरीके से मैं दिखा देता हूँ, आप पहचान लीजिए। ये देखिए हॉरिजेंटल कार्ड यूज हो रहा है, बाकी ये आपकी Supply है। बाकी इसमें जो एस एम पी एस सेक्शन है ये वाला है, और बाकी इसका जो मेन जो कार्ड का सेक्शन है ये वाला है, और इसकी डिस्प्ले का सेक्शन ये वाला है। यानी कि आप इसे कार्ड कम Supply कह सकते हैं, क्योंकि इसमें ही कार्ड अटैच है, इसमें सोल्डरिंग वगैरह सब किया हुआ है, बिल्कुल अच्छी तरीके से अटैच्ड है। बट यहाँ पर आ, मैंने इसकी काफ़ी बार रिपेयरिंग करी है और आपको बताया भी इसमें क्या क्या फॉल्ट्स आते रहते हैं, इस पर आपको डिटेल से मैंने वीडियो बना के दी है। और बल्कि ये भी बताया इसमें अगर S M P S section ख़राब हो जाता है तो इसमें एक्सटर्नल यानी कि इस टाइप का एस एम पी एस लगाकर आप इसे ऑन कैसे करवा सकते हैं, यानी कि इसका भी यूज कैसे कर सकते हैं। इस बॉक्स को मैंने वही इसका रूप दिया हुआ है, बट यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट मैं यहाँ पर फॉल्ट की बात कर रहा हूँ। इस बॉक्स के अंदर से इसको नहीं निकाला, बल्कि ये अलग से मेरे पास रिपेयर होने के लिए आई हुई है, क्योंकि मैं इसी का स्पेशलिस्ट हूँ और इसको रिपेयर करता रहता हूँ। और इसका ही नहीं बल्कि मैं इस एस एम पी एस का और इस कार्ड का भी स्पेशलिस्ट हूँ इसको रिपेयर करने का। इसमें सारे वीडियोज़ मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पर इसमें जितने भी फॉल्ट्स आते हैं, weak signal, no signal, dead, जितने भी इसके सभी प्रकार के फॉल्ट्स की अलग अलग वीडियो अपने चैनल पर यानी कि दोनों चैनल्स पर प्रोवाइड करता रहता हूँ। और इसकी भी मैंने टोटल यहाँ पर इस कार्ड की टोटल रिपेयरिंग का एक वीडियो, एक नहीं बल्कि बहुत सारी वीडियो है जिसमें अलग अलग फॉल्ट पे बात करी है, उनका वीडियो मैंने प्रोवाइड किया है। बट यहाँ पर आज मैं इसके फॉल्ट की बात करूँगा। ये चीज़ भी बताना ज़रूरी था क्योंकि आप लोगों के पास अदर इसके रिलेटेड फॉल्ट भी आते तो आप मेरी वीडियो देखकर सीख जाएं, क्योंकि मेरे सिखाने का तरीका, अगर आप मेरे परमानेंट सब्सक्राइबर हैं, आप लोगों को पता है कि मैं किस लेवल का सिखाता हूँ और किस तरीके से समझाता हूँ। अब बात करते हैं इसको रिपेयरिंग करने की। असल में एक मैकेनिक थे हमारे भाई साहब ही हैं हुए, तो इसको रिपेयर वगैरह किया उन्होंने। अब आप देख सकते हैं इसमें क्या क्या चेंज किया। ये बिल्कुल डेड कंडीशन में है, इसका प्राइमरी सेक्शन चालू है और इसके जो आउटपुट है वो भी आपको चेक करवा के आपको दिखा दूंगा। बट यहाँ पर डिस्प्ले में कुछ भी नहीं आ रहा। और यहाँ पर उन्होंने देखिए, यहाँ पर ये जो आईसी है यानी कि जो डिस्प्ले को मैनेज करती है, उस आईसी को भी उन्होंने एक बार निकाल के चेक किया, शायद उन्होंने चेंज भी करा। और साथ ही इन्होंने कुछ रजिस्टेंस वगैरह यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये भी चेंज करके देखे, ये भी चेंज करके देखा, और इसमें बहुत सारी चीज़ें इन्होंने चेंज करी, बट यहाँ पर कोई भी सॉल्यूशन निकल के नहीं आया।
आपको बता दूं, इस वाली Supply कम कार्ड में या फिर कार्ड कम Supply कह सकते हैं, इसमें एक सबसे बड़ा फॉल्ट आता है, सबसे बड़ा फॉल्ट वो है आपका आईसी का। एक तो अगर इसकी आईसी फट जाए तो इस नंबर की आईसी नहीं मिल पाती, और दूसरा इसमें जो फॉल्ट है वो आपको इस वीडियो में समझा के ही बताऊंगा, अभी नहीं बताऊंगा, सरप्राइज है। आप देखिए, सीखिए। अगर आपके पास भी ये Supply आती है तो आप इसको चुटकियों में रिपेयर कर सकते हैं। सबसे पहले मैं इसमें पावर दे देता हूँ और आपको मैं इसकी वोल्टेज चेक करवा देता हूँ, ठीक है। और वीडियो पर बने रहिएगा। इसकी आईसी का भी नंबर आपको मैं लास्ट में यहाँ पर बता दूंगा, इसकी आईसी का नंबर क्या है, क्योंकि यहाँ पर आईसी ज़्यादातर फट जाती है तो इसका नंबर अवेलेबल हो नहीं पाता, तो यहाँ पर आपको मैं लिख के भी बता दूंगा। तो सबसे पहले मैं इसे ऑन करके इसकी वोल्टेज चेक करवा देता हूँ। उससे पहले आपको एक चीज़ मैं समझा देना चाहता हूँ। यहाँ से आपका लाइव और न्यूट्रल वायर इनपुट होती है और ये फ्यूज रेजिस्टेंस दिया हुआ है, जिसके थ्रू यहाँ पर आपका ये वोल्टेज स्विच के थ्रू स्विच के थ्रू इस रेक्टिफायर पे जाता है। एसएमडी यहाँ पर ब्रिज डायोड दिया गया है, ये वाला। आ, बड़े वाले जो आपकी Supply आती है उनमें इस टाइप के डायोड देखने के लिए आपको मिलेंगे, ये वाले, ठीक है, रेक्टिफायर के थ्रू। बाकी इस कैपेसिटर पे मेन वोल्टेज आपको मिलती है। उसके बाद डीसी, यहाँ से डीसी बन के इस कैपेसिटर में जाके उसके बाद स्विचिंग करता है, ठीक है। ये सब छोड़ दीजिए। बाकी मैं आपको बताता हूँ, इस डायोड पे आता है, इस ब्रिज डायोड पे जाएगा और इसके बाद ये डीसी हो जाएगा। और यहाँ पर ये जो कैपेसिटर दिख रहा है, इस कैपेसिटर पे आपको वोल्टेज मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर ये आपका फिल्टर होके और ड्रॉप होके इस आईसी में जाके स्विचिंग होगा। आईसी के बाद जाता है ट्रांसफार्मर में, step down transformer, SM transformer भी कहते हैं। इसके बाद आपका सेकेंडरी सेक्शन ये चालू हो जाता है, ये वाला। और बाकी ये डिस्प्ले का पोर्शन है, इसके पीछे लाइनिंग भी है, मैं आपको दिखा दूं। ये आपका प्राइमरी सेक्शन का पोर्शन है, यानी कि ये वाला प्राइमरी सेक्शन है, ये वाला जहाँ पर एसी रहता है, एसी से डीसी बनता है, ये है, ये वाला। बाकी ये आपका ट्रांसफार्मर है, यहाँ से आपका स्टेप डाउन हुआ, ये आपका सेकेंडरी सेक्शन है, ये वाला, ये कार्ड का पूरा सेक्शन है। और इसके बाद ये डिस्प्ले का सेक्शन है, यहाँ से अलग लाइन जा रही है डिस्प्ले के लिए, के लिए जो कि आपका आईआर सेंसर है, ये आपका सिग्नल की लाइट है, ये डिस्प्ले है और ये बटन है। और यहीं पर डिस्प्ले वाले सेक्शन को ये कंट्रोल करती है ये वाली आईसी, ठीक है। सब कुछ उन्होंने चेंज किया। हो सकता है मेरी वीडियो आपको बोर लग रही हो और मेरे समझाने का तरीका आपको लग रहा हो कि यार ज़्यादा बंदा बोल रहा है। बहुत सारे लोग कमेंट्स कर, पास करते हैं, सर आप बहुत ज़्यादा बोलते हैं, आप समझाते कम है और बोलते ज़्यादा हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं उन्हीं को समझाता हूं जो बिगिनर्स हैं, जो सीख रहे हैं, जो नया सीख रहे होते हैं, मैं सिर्फ उन्हीं के लिए यहाँ फिर वीडियो बनाता हूँ ताकि वो लोग सीख सके। कोई भी फॉल्ट आए बिल्कुल उसका सॉल्यूशन मेरी वीडियो से हो जाए। भले आप अपना दस मिनट दे रहे हो, कुछ सीख कर ही जाएंगे। यहाँ पर आपको डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन मिलेगा। अदर चैनल के मुकाबले यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा नॉलेज मिलेगा, ये आपको मैं सबसे पहले बता देता हूँ। भले आपको मेरे बोलना सबसे ज़्यादा लग रहा हो, बट यहाँ पर मेरा समझाने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। पसंद आए तो लाइक ठोक दीजिएगा। चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं इसमें आ, क्या फॉल्ट है। यहाँ पर ये टोटल पूरा वर्क कर रहा है, आपको मैं दिखा दूं। और ये स्विचिंग करता है तो ये ट्रांसफार्मर बीप बीप की आवाज़ मारता है। जब अगर लोड में ना हो तब ये बीप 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 आवाज़ मारता है। यही नहीं बल्कि इसमें भी स्विचिंग करता है, इसमें मारता है। अगर आप इसको लोड में ना लगाएं, बिना लोड के स्विचिंग का इसमें साउंड आता है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, इसको ऑन कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं इसको प्लग लगा लेता हूँ और हमेशा सीरीज में ही इसको चलाने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। अगर कोई और फॉल्ट भी आए तो आपको पता चल जाना चाहिए।
अब यहाँ पर मैंने इसे ऑन कर लिया है, जैसे कि आप इसका स्विचिंग का साउंड सुन सकते हैं। देखिए, हो सकता है आपको नहीं सुनाई दे रहा बट टिक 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 इसमें से आवाज़ आ रही होती है। अब यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको मैं चेक करवा देता हूँ। चलिए इसे मैं सबसे पहले एसी 220 वोल्ट की रेंज पे रखता हूँ। यहाँ पर 700 की रेंज पे रख लिया है। अब यहाँ पर इनपुट 220 वोल्ट हमारी कर रही है एसी, ये आप देख लीजिएगा 220 नहीं कर रही बट कम ही कर रही है 206, क्योंकि यहाँ पर इतनी ही आ रही है। अब मैं चलता हूँ डीसी पे। अब डीसी पे चलता हूँ, डीसी हज़ार पे सेट कर लूँगा, क्योंकि आपको रेक्टिफायर के बाद जो मेन कैपेसिटर है उस पर डीसी जो है आपको थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगी। जो मेन कैपेसिटर साढ़े चार सौ वोल्ट का है उसमें आपको डीसी ज़्यादा ही मिलेगी। देखिए आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक मिनट, ये देखिए इनपुट कर रही थी 200 और आउटपुट कर रही है यहाँ पर डीसी 288 वोल्ट डीसी आउटपुट कर रही है। टोटल मिला के यहाँ पर कैपेसिटर तक हम, हमारा बिल्कुल ओके है। अब प्रॉब्लम कहाँ पर है? अब जो मेन ट्रांसफार्मर है, चलिए मैं इसको एक बार ऑफ कर लूँ ताकि मुझे करंट ना लगे और आपको समझा दूँ। अब यहाँ पर देखिए ये ऑफ, एक मैं आपको ऑन करवा के भी दिखा देता हूँ। ये देखिए डिस्प्ले में कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है, ये चीज़ हमारी क्लियर हो चुकी है। अब बात करते हैं यहाँ पर जो आप ये मेन ट्रांसफार्मर देख रहे हैं, ये ट्रांसफार्मर एस एम ट्रांसफार्मर, इसके बाद में अगर मेरी अदर वीडियोस नहीं देखी तो देख लेना, इससे रिलेटेड आपको कंप्लीट में बता दूंगा। जैसे कि आपको, आपको ये चीज़ समझनी होगी कि इसके आउटपुट के कौन से हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको इजीली समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें लिखा भी नहीं है कि ये ट्रांसफार्मर कितने वोल्ट आउटपुट कर रहा है, क्योंकि इसमें तो क्लियर लिखा रहता है। देखिए इसमें क्लियर आउटपुट लिखा रहता है कि ये 3.3 एंड 24 वोल्ट, 12 वोल्ट और ग्राउंड, और ये सब इसमें क्लियरली लिखा रहता है, इसलिए आप यहाँ पर इजीली वोल्टेज चेक कर सकते हैं। बट इसमें लिखा नहीं रहता भाई, इसमें वोल्टेज चेक कहाँ करें। सिंपल सी बात है, यहाँ पर देखिए इस एस एम ट्रांसफार्मर के जो जो आप पॉइंट्स देख रहे हैं उसमें से एक एक लाइन निकली हुई है, यानी कि इसमें से पहले इसके ट्रांसफार्मर के पॉइंट आपको गिनवा देता हूँ, ठीक है। One two three four five, five point हैं, ठीक है, पाँच पॉइंट ट्रांसफार्मर से हमारे आउटपुट निकल रहे हैं। दो हमारे ग्राउंड के हैं, दो पॉइंट ऐसे हैं जो ग्राउंड वाले हैं। अब वो कैसे पता करें, देखिए इन पॉइंट्स पे, इन पॉइंट्स पे जो पॉइंट कैपेसिटर के नेगेटिव पे जा रहा है वही आपका ग्राउंड है। ये फर्स्ट वाला आपका जा रहा है डायोड पे, डायोड से आपका डीसी बना और यहाँ पर एक कैपेसिटर के पॉजिटिव पॉइंट पे चला गया, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब यहाँ पर दूसरे पॉइंट को आप ट्रैक कीजिए, यहाँ एक के बाद दूसरा पॉइंट ट्रैक कीजिए, ये आपका जा रहा है ट्रैक, इसकी लाइन यहाँ पर इस पॉइंट पे, इसके जस्ट पीछे क्या है, ये कैपेसिटर है, कैपेसिटर का ये नेगेटिव है, यानी कि ये वाला जो पॉइंट है हमारा ये नेगेटिव का है, यानी कि ग्राउंड का है। इसके बाद अगला वाला ये, ये जा रहा है डायोड पे, और ये आपका डायोड पे नहीं जा रहा बल्कि ये जा रहा है यहाँ पर, ये लाइन है यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, ये कैपेसिटर का नेगेटिव है, यानी कि आप चलिए मार्कर से मैं मार्क कर देता हूँ, देखिएगा ये आपका प्राइमरी सेक्शन है, ठीक है, ये प्राइमरी सेक्शन है और ये ट्रांसफार्मर है, ये आपका प्राइमरी, इसका जो प्राइमरी सेक्शन के आपके लेग हैं और ये सेकेंडरी सेक्शन के लेग हैं जो ट्रांसफार्मर के आप देख रहे हैं यहाँ पर ये, ठीक है। अब यहाँ पर जब ट्रांसफार्मर स्टेप डाउन करेगा तो सबसे पहली वाली जो पिन रहेगी वो कितने वोल्ट की अभी मैं आपको बताऊंगा, और दूसरी आपकी ग्राउंड की है। चलिए इसमें जी लिख देता हूँ, ग्राउंड, और तीसरी हमारी डायोड से कनेक्टेड है। जो जो डायोड से कनेक्टेड रहेंगी वो आपकी पॉजिटिव की रहेंगी, बाकी ग्राउंड की, ठीक है। अब ये आपकी डायोड से कनेक्टेड है और ये हमारी किसकी है, ये कैपेसिटर के नेगेटिव जा रही है, ये भी हमारी ग्राउंड की है, यानी कि एक और दो, ये दो ग्राउंड की हैं, बाकी जो बची एक दो और तीन, ये आपकी किसकी है, ये आपकी पॉजिटिव की है। अब पॉजिटिव यहाँ से कौन सी वोल्टेज Supply हो रही है ये आपको देखना पड़ेगा। अब जैसे कि देखिए, आप इस वाले एस एम पी एस को आपने अच्छी तरीके से देखा होगा, पढ़ा होगा और समझा भी होगा। इसमें यह है प्राइमरी सेक्शन और ये है सेकेंडरी सेक्शन। ट्रांसफार्मर के पहले का सेक्शन जहाँ पर एजी रहता है, जो स्विचिंग करता है, वो पूरा रहता है आपका प्राइमरी सेक्शन, और सेकेंडरी इसके बाद का रहता है जहाँ से आपको डीसी वोल्टेज आउटपुट मिलती है, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है। और वहीं पर ये ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी आप जितने भी पॉइंट्स हैं one two three four five, ठीक है, सभी को ट्रैक करेंगे तो दो पॉइंट उसी की तरह ग्राउंड के होंगे जो कैपेसिटर के नेगेटिव से कनेक्टेड होंगे, और आ, बाकी जो तीन चार आपको पॉइंट मिलेंगे उन वो डायोड से कनेक्टेड होंगे। यहाँ पर एक दो तीन चार, ये सभी यहाँ से आपका पॉजिटिव वोल्टेज आउटपुट हो रही है। इन डायोड के माध्यम से आपका कैपेसिटर पे फिल्टर होने के बाद यहाँ पर आपका डायरेक्ट चली जाती है। वैसे ही इसमें भी होता है। तो तीन यहाँ पर तो तीन यहाँ पर डायोड लगी हुई है, कौन सी, वन टू थ्री, तीन यहाँ पर डायोड लगी हुई है। तो तीनों डायोड के तीनों डायोड को हमने ट्रैक करना है, यानी कि ये यहाँ से ट्रांसफार्मर का ये लाइन है इस डायोड पे, यहाँ से आपका ये जो लाइन जा रही है ये डायोड के यहाँ से जा रही है, ठीक है, ये सॉरी इस पट्टी से होते हुए जा रही है यहाँ पर इस पॉइंट पे। तो ये पॉइंट पे जो कैपेसिटर लगा हुआ है वो कितने वोल्ट का आप पहचानेंगे यहाँ पर, ठीक है, जहाँ पर मार्क लगा हुआ है ये कैपेसिटर आपका ये लगा हुआ है, ये कितने वोल्ट का है आपको मैं बता देता हूँ। ये है आपका 16 वोल्ट और चार सौ सत्तर माइक्रोफैरेड, सोलह वोल्ट का एक कैपेसिटर है भाई, सोलह वोल्ट का एक कैपेसिटर है। तो इस डायोड से जो आपकी आउटपुट हो रही है भाई वो हो रही है लगभग आपकी या तो आपकी 3.3 वोल्ट आउटपुट हो रही है या फिर आपकी 5 वोल्ट आउटपुट हो रही है। अब जितने वोल्ट का जो कैपेसिटर है उससे कम कम वोल्ट ही उसमें से आउटपुट हो रही है, क्योंकि अगर कैपेसिटर से ज़्यादा वोल्टेज आउटपुट हो तो कैपेसिटर आपका फट जाता है, इसलिए 16 वोल्ट उसमें लिखा है तो कम से कम उसमें 3.3 वोल्ट आउटपुट होना चाहिए। चलिए दूसरे वाले पॉइंट को ट्रैक करते हैं, दूसरे वाले डायोड के पॉइंट को, यानी कि इसको ट्रैक करते हैं। इस डायोड से ये लाइन जा रही है आपका इस कैपेसिटर पे, इस कैपेसिटर पे जा रही है। इस कैपेसिटर की वोल्टेज एक बार देख ले कितने वोल्ट का यहाँ पर इसमें मेंशन किया हुआ है। तो ये है, ये कैपेसिटर है 25 वोल्ट का, तो ये कैपेसिटर आपका 25 वोल्ट का है। तो लगभग इसमें से आपकी 12 वोल्ट से लेके आपकी 14, 15, 24 वोल्ट तक, हम्म, 24 वोल्ट तक इस कैपेसिटर तक आ रही है। यानी कि चलिए इसको मैं 12 वोल्ट मान लेता हूँ। मान क्या लेता हूँ क्योंकि ये 12 वोल्ट का ही है। सबसे पहला आप 3.3 वोल्ट इधर पे लिख लीजिएगा फर्स्ट वाली डायोड पे, जो आपका जिस कैपेसिटर पे जा रहा है 16 वोल्ट के कैपेसिटर पे जा रहा है तो उसमें 3.3 में लिख लेता हूँ और नेक्स्ट में 12 वोल्ट इसमें लिख लेता हूँ, क्योंकि इसको 3 वोल्ट, 12 वोल्ट एंड 24 वोल्ट चाहिए होता है, ठीक है। एंड सबसे लास्ट में जो आपका ये पॉइंट बच गया, ये जा रहा है इस डायोड, सॉरी ये पॉइंट जा रहा है इस डायोड पे और ये डायोड का जो एक सिरा है ये वाला, ये जा रहा है इस कैपेसिटर पे। इस कैपेसिटर की वोल्टेज में आपको चेक करके दिखा देता हूँ। तो ये भी 25 वोल्ट का ही है, यानी कि ये भी आपका या तो 12 वोल्ट का पॉइंट है या फिर आपका 24 वोल्ट का पॉइंट। चलिए इसमें इसको 24 वोल्ट का पॉइंट मान लेता हूँ, क्योंकि 25 वोल्ट का कैपेसिटर है तो उससे कम कम ही वोल्टेज मान लेता हूँ। बाकी तो आपको मैं अभी चेक करके दिखाई दूंगा तो सभी में कितना मिल रहा है ये आपको मैं अभी चेक करके दिखा दूंगा। पहले मैं यहाँ पर दोनों वायर को एक बार देख लेता हूँ, अलग अलग जुड़ने नहीं चाहिए बस। अगर सीरीज में चाहे जुड़ भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं, बट अब मैंने इसको लाइन दे दिया है। देखिए आपको समझाना भी ज़रूरी था, इसलिए मैंने इस थ्योरी को थोड़ा सा लंबा खींच लिया। बाकी मैं आपको डायरेक्ट चेक भी करवा देता, बट चेक करवाना और समझाना अलग चीज़ है, क्योंकि आप समझेंगे तो लाइफ टाइम ये चीज़ सीख जाएंगे। अगर चेक करके दिखा देता तो कुछ नहीं सीख पाते, इसलिए जितना डीप आप सीखने की कोशिश करेंगे उतना ही आप लोगों को और अच्छा नॉलेज रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो मैंने पॉइंट्स लिखे हुए हैं इनमें वोल्टेज चेक करना है, सिंपल सी बात है। तो ये जो आपका मिलेगा यहाँ पर क्या मिलेगा, डीसी वोल्टेज मिलेगा। तो मल्टीमीटर को डीसी की रेंज पे रख लेता हूँ। चलिए डीसी 20 की रेंज तक इसको सेट कर लेते हैं। चलिए 200 में सेट करें क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा वोल्टेज भी मिल सकती है। अब 200 की रेंज पे सेट करने के बाद यहाँ पर जहाँ पर मैंने जी लिखा हुआ है, यानी कि ग्राउंड लिखा हुआ है, भले आप वहाँ पे जोड़िए, भले आप इसकी बॉडी में यहाँ पर जोड़िए, ये सभी ग्राउंड के ही हैं। चलिए मैं यहाँ पर ग्राउंड में यहाँ पर जोड़ लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारा पॉजिटिव का है ये सबसे पहले पॉइंट में यानी कि डायोड के बाद में लगाऊंगा, डायोड के बाद में लगाऊंगा तब जाके मुझे डीसी वोल्टेज मिलेगा। यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए कितना वोल्टेज मिले, टू पॉइंट, भाई स्विचिंग कर रहा है तो यहाँ पर up down up down up down up down कर दी, थ्री पॉइंट थ्री करीब मिल रहा है। जैसा मैंने बोला था और सोचा था बिल्कुल एक्यूरेट थ्री पॉइंट थ्री यहाँ पर मिल रहा है। एंड यहाँ पर जो जहाँ पर लिखा हुआ है बारह वोल्ट, तो उसके डायोड की इस तरफ कितना मिल रहा है, एक मिनट सॉरी, यहाँ पर बाईस वोल्ट मिल रहा है, बिल्कुल एक्यूरेट है, बाईस वोल्ट यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है, बाईस वोल्ट मिल रहा है। एंड चलिए मैंने यहाँ पर जो बारह वोल्ट लिखा था उसको मैं अभी बाईस वोल्ट वहाँ पर लिख लूँगा। एंड सबसे लास्ट में यानी कि यानी कि इस डायोड पे कितना मिल रहा है हमें, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री वोल्ट मिल रहा है, तो यहाँ पर बारह वोल्ट भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर सारी वोल्टेज आपको मैंने चेक कर दी तीनों डायोड पे। तो फिर भी यहाँ पर ये कार्ड चालू क्यों नहीं हो रहा है, जब हमने सारी वोल्टेज चेक करी तो कार्ड चालू क्यों नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसका भी एक बहुत बड़ा रीज़न है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही पहले बता दिया। अब ये ऑन है, अभी भी मैंने अभी भी इसको ऑफ नहीं करा है। देखिए यहाँ पर आपको मैं इस रेक्टिफायर पे डीसी वोल्टेज चेक करा तो हज़ार पे सेट करके, ठीक है। अभी भी ये हमारा चालू है, देख सकते हैं आप वहाँ पर टू एटी सिक्स वोल्ट बता रहा है और यहाँ पर डिस्प्ले में आप देख सकते हैं कुछ भी नहीं आ रहा। तो ये अभी भी ऑन कंडीशन में, पहले मैं इसे ऑफ कर लेता हूँ ताकि सेफ तरीके से काम करूँगा तो यहाँ पर अच्छा रहेगा। बल, बल्कि काम जो आपके आपने करना है यहाँ पर ऑफ करके करना है, बल्कि यहाँ पर खुला पीसीबी है, करंट लग सकता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि बिगिनर्स हैं तो थोड़ा सा संभल के। चलिए अब यहाँ पर सबसे पहले इस कैपेसिटर को डिस्चार्ज कर लूँगा। अभी ये क्योंकि हमारा कार्ड चालू नहीं हो पा रहा है तो यहाँ पर कैपेसिटर चार्ज हो रहा होगा, ठीक है।
चलिए इसको डिस्चार्ज कर लिया है और बाकी यहाँ पर मैं सभी को डिस्चार्ज कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि ये आईसी चेंज कर ली, सब कुछ चेंज कर लिया बंदे ने, फिर भी चालू क्यों नहीं हुआ। एक चीज़ है, एक तो यहाँ पर ये कार्ड ख़राब हो सकता है, इसकी वजह से चालू नहीं हो रहा। दूसरा यहाँ पर सबसे बड़ा फॉल्ट क्या है पता है, यहाँ पर, यहाँ पर देखिएगा, उस बंदे ने यहाँ पर सोल्डरिंग भी की है। आपको मैं दिखाने की कोशिश करूँ, ये देखिए यहाँ पर सोल्डरिंग भी की है एक बार, बट यहाँ पर सक्सेस नहीं हुआ। आपको एक चीज़ मैं दिखाना चाहूँगा, अगर कैमरा मेरा उस चीज़ को फोकस करता है तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। यहाँ पर पता नहीं क्यों ये फोकस नहीं, हाँ ये कॉर्नर पर ये जो कार्ड होता है आपका हॉरिजॉन्टल टाइप में है, इस टाइप से यहाँ पर पॉइंट्स बने होते हैं, आपके शायद दिख रहे हैं, दिख रहा है, यहाँ पर पॉइंट्स बने होते हैं। देखिए बिल्कुल कॉर्नर पे पॉइंट्स बने होते हैं। उस बंदे ने सिर्फ सोल्डरिंग बाहर ही बाहर इस तरफ से करी है, ये कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। तो यहाँ पर होता क्या है, ये देखिए कॉर्नर पे शायद आपको दिख रहा होगा, ये देखिए सोल्डरिंग इसकी टूटी हुई है, दो तीन जगह से सोल्डरिंग यहाँ टूटी हुई है, दो तीन जगह से सोल्डरिंग यहाँ पर टूटी हुई है। बाहरी बाहर सोल्डरिंग करने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, बाहरी बाहर अगर आप ऐसे देखिए ऐसे सोल्डरिंग करेंगे तो फ़ायदा नहीं, अगर आप कार्ड से सटा के सोल्डरिंग करेंगे तो आपको फ़ायदा है। क्यों ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं, जैसे ये कार्ड हल्का सा ऐसे हिल जाता, अगर डब्बा गिर गया आपका, गलती से कार्ड ऐसे हिल गया, या फिर पीछे आप सपोज एग्जांपल के लिए मैं बता रहा हूँ आपको, आप जो भी इसमें केबल की तार ऐसे यूज कर रहे हैं, काफ़ी लोग क्या होते हैं इसको आराम से लगाते हैं, काफ़ी लोग ऐसे हिलाते हुए ऐसे ऐसे लगाते हैं। अगर ये कार्ड जरा सी हिल जाए, ये कार्ड जरा सी ऐसे हिल जाए तो इसके जो है यहाँ पर देखिए ये पॉइंट टूट जाते हैं। आपको मैं कार्ड हिला के दिखाता हूँ, देखिए ये देखिए आपको शायद दिख रहा है, दिख रहा है, यहाँ पर ये पॉइंट टूट गया और ये बिल्कुल यहाँ से बिल्कुल खुल चुका है। तो इसकी वजह से आपका कार्ड बिल्कुल डेड पड़ा हुआ है। अब भाई प्रिंट टूट गए तो होगा क्या, कार्ड डेड हो जाएगा। या तो आपका कार्ड ख़राब है या फिर प्रिंट टूट गए। सबसे पहले हमें क्या करना है, ये प्रिंट यहाँ पर दोबारा से सोल्डरिंग करना होगा। यहाँ पर देखिए ये पेस्ट ले लिया मैंने और यहाँ पर बिल्कुल सटा के मैं सोल्डरिंग मार दूंगा, बिल्कुल सटा के सोल्डरिंग मारनी है। यहाँ पर आपको दिखाऊंगा किस तरीके से जो इस बंदे ने यहाँ पर सोल्डरिंग मारी है वो बहुत ही बहुत ही थोड़ा सा लापरवाही से मारी है और बाहर ही बाहर मारी है। आपको कैसे सोल्डरिंग इस कार्ड पे मारनी, हॉरिजॉन्टल कार्ड है बिल्कुल उसमें सटा के सोल्डरिंग मारनी है। आपको मैं पहले पेस्ट लगा लेता हूँ ताकि ये अच्छी तरीके से सोल्डरिंग हो जाए और बाकी बाद में टूटे ना। तो ये चीज़ सबसे बड़ा इसमें प्रॉब्लम यही होता है, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के बहुत बार समझाया हुआ है, बट यहाँ पर आपको तरीके से टेस्टिंग के द्वारा ही समझा दिया आज मैं, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पर आपको सोल्डरिंग करके बता देता हूँ। ये देखिए इस तरीके से आपने बिल्कुल सटा के सोल्डरिंग मारनी है। यहाँ पर देखिए बिल्कुल कार्ड से, एक मिनट, ये आपस में मिल गया है, सॉरी, ये देखिएगा बिल्कुल कार्ड से सटा के आपने सोल्डरिंग इसमें करनी है। ये देखिएगा आप, अभी आपको मैं दिखाता हूँ किस तरीके से। ये देखिएगा थोड़ा सा इसमें ध्यान देंगे तो बिल्कुल मैंने जो सोल्डरिंग करी है ऊपर तक करी है। आपको मैं फिर से एग्जाम्पल के थ्रू मैं समझाना चाहूँगा।
ठीक है। आ, शायद आपको दिख रहा है, दिख रहा है। जो यहाँ पर ये सोल्डरिंग हुई है, देखिए ऊपर ऊपर तक सोल्डरिंग नहीं हुई है। तो जो मैंने अभी सोल्डरिंग करी है वो ऊपर तक सोल्डरिंग हुई है, बिल्कुल ऊपर कार्ड के पॉइंट्स तक। बिल्कुल सभी में ऐसा करना है, ऊपर तक सोल्डरिंग करनी है, ऊपर तक। जो ये सोल्डरिंग है बिल्कुल नीचे नीचे हुई है, तो ऊपर तक सोल्डरिंग करेंगे तब जाके आपके पॉइंट्स यहाँ पर जुड़ेंगे। अभी मैं आपको मैं फिर से मैं लाइव दिखाने की कोशिश करूँगा कि किस तरीके से आपने सोल्डरिंग मारनी है, ठीक है। ये देखिएगा, अब शायद दिख रहा होगा जो यहाँ पर पॉइंट्स बने हैं, ये देखिए इस तरीके से खींचे ऊपर तक, ये देखिए ऊपर तक खींचेंगे तो ऊपर तक ये सोल्डरिंग आपकी हो जाएगी इस तरीके से। और इस कार्ड को निकाला भी ऐसे ही जाता है, ठीक है। सभी को डिसोल्डर मारना होता है। और यहाँ पर देखिएगा इस तरीके से आपने सभी पॉइंट्स अच्छी तरीके से सोल्डरिंग मारने हैं, ये देखिएगा। अब यहाँ पर जो सोल्डरिंग मैंने करी है बिल्कुल बिल्कुल परफेक्ट तरीके से यहाँ पर कार्ड से सटा के करी है। एक मिनट आपको मैं दिखाऊंगा, यहाँ पर शायद एक पॉइंट टूटा भी हो सकता है। यहाँ पर एक मिनट, सभी इंस्पेक्शन करके अच्छी तरीके से आपने सोल्डरिंग मारनी है। हाँ, थोड़ा सा यहाँ पर निकला हुआ था, मैं थोड़ा सा पेस्ट यहाँ पर लगा लूँगा, बाद में इसको क्लियर कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस इसमें यही प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा आती है, या तो आपका कार्ड ख़राब है या तो आपकी सोल्डरिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है, बस यही इसमें सबसे ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। तो चलिए मैं थोड़ा, आप चाहें तो वीडियो को फॉरवर्ड कर सकते हैं, बोर हो रहे हो तो आप वीडियो को फॉरवर्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सोल्डरिंग कर ली है, कोई भी पॉइंट्स एक दूसरे से अटैच नहीं होना चाहिए, ये आप ध्यान रखिएगा। और इस तरफ भी वैसे ही करना है, इस तरफ भी एक मिनट कैमरा को फोकस कर लूँ ताकि आप लोगों को क्लियर दिखाई दे। शायद अब आपको दिख रहा होगा बिल्कुल ऐसे। यहाँ पर भी ऐसे ही आपने सोल्डरिंग मार देनी है, आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं। ये देखिए, ये वाला मेथड भी ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल सटा के आपने सोल्डरिंग करनी है, ये देखिएगा। अभी लाइव आपको दिखा रहा हूँ एंड यहाँ पर सबसे लास्ट में सोल्डरिंग नहीं हुई है। चलिए थोड़ा सा मैं पेस्ट वो लगा लेता हूँ, सोल्डर वायर लगा के इसमें फिर से सोल्डरिंग मार देता हूँ। देखिए अब यहाँ पर ये सोल्डरिंग हो चुकी है। तो फाइनली ये काम हमारा हो चुका है। अब यहाँ पर आपको एक बार क्लियर दिखाने की कोशिश करता हूँ बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। अब इंस्पेक्शन भी कर लेता हूँ तो बिल्कुल ठीक है, अब कोई यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं ब्रश से इसको क्लीन करूँगा और आपको ये ऑन करवा के दिखा दूँगा। मैं प्रेस से क्लीन इसलिए कर रहा हूँ ताकि यहाँ पर जो पॉइंट्स जुड़े हैं या फिर नहीं हैं, आपस में एक दूसरे अटैच तो नहीं है, ये सब मैं देखूँगा। तो बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलिए मैं इसको ऑन कर लेता हूँ, एक मिनट इस तरीके से रखता हूँ और यहाँ पर मैं इस वाले सेक्शन को पकड़ूंगा ताकि यहाँ पर करंट ना लगे। प्राइमरी सेक्शन को कतई नहीं पकड़ना, वरना यहाँ पर दिक्कत आ सकती है। चलिए मैं इसे ऑन कर लेता हूँ और आपको लाइव दिखा देता हूँ। वेट कीजिए।
ये देखिएगा ऑन हो चुका है। मुझे पता था इसमें यही प्रॉब्लम हो सकती है। भाई ये अचानक से ही ख़राब हुआ है, जब इसमें छेड़खानी करी गई है तब जाके ख़राब हुआ है, तो यही इसमें प्रॉब्लम आती है। दूसरा, अगर ये ऑन नहीं हो रहा तो कार्ड आप चेंज कर लो, और कार्ड इसमें बहुत कम ख़राब होता है। बाकी मैंने बता दिया ये इसमें ख़राबी क्या है। देखिए यहाँ पर चैनल वैनल चेंज करके देख लेते हैं, बिल्कुल परफेक्ट है। ठीक है, आपको कभी भी ये Supply रिपेयर करने के लिए आती है, बिल्कुल डेड है तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है। सबसे पहले प्राइमरी सेक्शन में आपने सारे कंपोनेंट्स चेक करने हैं और आईसी और आउटपुट वोल्टेज चेक कर लिए, यानी कि आपने क्या करना है, जो मेन इसका ब्रिज रेक्टिफायर है उस पर आपने वोल्टेज चेक कर लेना है। ब्रिज रेक्टिफायर पे आपने डायरेक्ट डीसी वोल्टेज चेक कर लेना है। ये देखिएगा बिल्कुल पर एक मिनट, हाँ ये परफेक्ट आ रहा है। उसके बाद सीधे आपने सेकेंडरी सेक्शन में चला जाना है। सेकेंडरी सेक्शन के लिए 200 के रेंज पे सेट कर लेता हूँ और इसको मैं कर लूँगा ग्राउंड। ग्राउंड बोले तो यहाँ पर इसको कर लूँगा एंड यहाँ पर वोल्टेज चेक करवाऊँगा आपको। ये देखिए इस एक एक डायोड के बाद में, ठीक है। सपोज कीजिए यहाँ पर अगर वोल्टेज नहीं आ रहा है तो आपने बस यही मान के चलना है कि आपका ये ट्रांसफार्मर से पहले कोई जो भी कंपोनेंट है वो ख़राब है या फिर आपका ट्रांसफार्मर ख़राब है। इसका भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, नहीं देखा है तो वैसे इसका वीडियो मैंने बनाया हुआ है और इन अदर सप्लाईज का बनाया है वो भी आप देख सकते हैं। बाकी आपको मैंने बता दिया इसमें क्या सबसे ज़्यादा फॉल्ट आता है, कार्ड से रिलेटेड फॉल्ट आता है, तो आप इसे एक बार ट्राई कर लीजिएगा। और जो मेरी दूसरी वीडियो थी, अगर इसमें इसका भी सॉल्यूशन मैं आपको दे देता हूँ, इसको ऑफ कर लिया मैंने। अगर इसकी ये आईसी है, अगर वो ख़राब हो जाती है तो इसकी जगह पे इस वाली एसएमपीएस को हम कैसे लगा सकते हैं वो भी मैंने बताया हुआ है। बहुत ही सिंपल तरीके से आप लगा सकते हैं, यानी कि ये किसी भी तरह आप ये ख़राब हो जाए इसको ईजिली बना सकते हैं, बहुत ही सरल तरीका है। आपको ज़्यादा बातें नहीं करते, इस आईसी का मैं एक बार नंबर नोट करवा देता हूँ, मार्कर से मैं इसका नंबर यहाँ पर लिख लूँगा, उसको आप स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा ताकि आपकी आईसी अगर ऐसे ही बर्न हो जाती, फट जाती, नंबर मिट जाता है तो उस आईसी को आप परचेज करके वहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं। इस आईसी का नंबर ये है Y S two three five four A, ठीक है। आ, आप इसे भी नोट कर सकते हैं डायरेक्टली टू थ्री फाइव फोर को, ठीक है। वाई एस पहले है, उसके बाद two three five four A करके इसमें लिखा हुआ है। ये देखिए इस आईसी का नंबर ये वाला है। आप इस आईसी को मंगवा के बाद में इसे भी इजीली रिपेयर कर सकते हैं। इसमें यही फॉल्ट आता है, प्राइमरी सेक्शन में आईसी का फॉल्ट और सेकेंडरी सेक्शन में ये कार्ड के प्रिंट टूटने का फॉल्ट। प्रिंट टूटने के बाद भी अगर आपका कार्ड नहीं चल पाता तो इस कार्ड को रिप्लेस कर दीजिएगा। उसका भी मैंने वीडियो बनाया कैसे रिप्लेस करते हैं। वीडियो पसंद आए ईमानदारी से आप लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।